हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं पीएनबी बैंक में अगर आपका खाता है और आप पीएनबी एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं, पीएनबी वन एप्लीकेशन, और ऐसे में आपसे जो एप्लीकेशन है वो आपसे यूजर आईडी मांगने लगती है, ठीक है, या फिर आप इसमें साइन अप करना चाहते हैं, न्यू यूजर हैं तो आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, आपके पास एटीएम कार्ड होना चाहिए या फिर आपके पास मोबाइल नंबर और आपके पास एटीएम कार्ड होना चाहिए, जो कि आपका मोबाइल नंबर है वो बैंक खाते से जुड़ा हुआ होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर हम यूजर आईडी डाल देते हैं जो कि हमारी पासबुक पर होती है। मेरी पहले ही आईडी बनी हुई थी, पर यहाँ पर मेरा जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर दोबारा मांगने लगा था वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो हमने अपनी यूजर आईडी यहाँ पर डाल दी है और यहाँ पर हम साइन अप पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। अब ये वेरिफिकेशन के लिए क्यों मांगने लगा था, क्योंकि ये पहले एयरटेल में थी सिम, मैंने यहाँ पर वोडाफोन में कराई थी, तो इसीलिए यहाँ पर ये वेरिफिकेशन के लिए बोल रहा था, ठीक है। तो हमने यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं ये बी आई में थी तो वोडाफोन आइडिया एक ही है, तो यहाँ पर वोडाफोन के भी नेटवर्क आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है लेटेस्ट, यानी कि जो आपकी एप्लीकेशन है वो अपडेट करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले तो इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लेते हैं। और इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब जो हमारी एप्लीकेशन है वो यहाँ पर अपडेट हो चुकी है, यानी कि अभी थोड़ा सा रह गया है समय, यानी कि सौ परसेंट हो चुकी है, इंस्टॉल हो रही है। उसके बाद में ये एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे और इसे हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में अभी यहाँ पर देखने को मिलेगा प्रोसीड, ठीक है। इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे, अपनी यूजर आईडी को एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं अपनी यूजर आईडी यहाँ पर एंटर कर देता हूँ, साइन इन, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आ जाता है सिम सिलेक्ट, मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर ली है और कंटिन्यू पर सिंपली हमने क्लिक कर दिया है। अब जो हमारा मोबाइल नंबर होगा उस मोबाइल नंबर पर यानी कि ओटीपी जाएगा, ठीक है, यानी कि जो बैंक खाते से अटैच है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमारे मोबाइल नंबर पर आ चुका है वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी। तो हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं पच्चीस चौदह तैंतीस, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में हमें यहाँ पर मिल गया है न्यू एम पिन, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर अपना न्यू एम पिन डाल दिया है, ठीक है। तो आपको भी इसी तरीके से बना लेना है। उसके बाद में यहाँ पर हम सबमिट पर सिंपली क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इतना काम कर देते हैं तो जो आपकी आईडी है वो यहाँ पर सक्सेस लिखा हुआ आ जाएगा। साइन पर सिंपली क्लिक करेंगे, अपना यहाँ पर एम पिन हम दोबारा एंटर करेंगे। तो चलिए हम दोबारा यहाँ पर अपना एम पिन एंटर कर देते हैं और उसके बाद में जो आपकी एप्लीकेशन है वो यहाँ पर पूरी तरीके से काम करने के लिए तैयार है। आप इसे यानी कि लॉगिन कर जाएंगे आप इस तरीके से। तो इस तरीके से आप अपनी पीएनबी वन एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं और आप अपना बैलेंस सारे काम आप यहीं से ही कर सकते हैं। video अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब।